हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको कुंडली मिलान में राहु केतु की एक खराब स्थिति बताऊंगा। चार राशियां जिस पर राहु, चार राशियां जिस पर केतु बैठा हो, तो ऐसी स्थिति में विवाह सोच समझ कर ही करें। जब भी ऐसी कुंडली आपके सामने आएगी, आपको वहां पर सोच विचार कर ही विवाह करना होगा। कुंडली मिलान में ऐसा नहीं कि गुण अच्छे देख लिए और विवाह कर लिया, केवल गुण देखने से काम नहीं चलेगा। और आप यहाँ पर कुंडली देखें, एक लग्न कुंडली देखनी है आपको, अन्य कोई भी कुंडली नहीं देखनी है। तो लग्न कुंडली में सातवां भाव, लड़के की कुंडली देख रहे हैं तो उसकी पत्नी की स्थिति सप्तम भाव से देखते हैं, और लड़की की कुंडली देख रहे हैं तो उसकी सप्तम भाव वाली जो स्थिति है, सप्तम भाव जो है उससे हम पति की स्थिति देखते हैं। तो पति पत्नी दाम्पत्य जीवन की स्थिति सप्तम भाव से देखते हैं। राहु बहुत ही विध्वंसक ग्रह है, उग्र। केतु फिर भी सात्विक है, लेकिन केतु भी शुभ फल नहीं देता है। दोनों ही पाप ग्रहों की श्रेणी में आते हैं। ये छाया ग्रह हैं और सप्तम भाव में बैठ जाए तो ऐसी स्थिति बहुत खराब होती है। वैसे भी प्रत्येक कुंडली में, किसी भी कुंडली में सप्तम भाव में राहु केतु का बैठना शुभ नहीं माना जाएगा। राहु केतु यदि सप्तम भाव में है, यह स्थिति शुभ नहीं कहलाएगी। इस बात को आप समझ लें। मैं लेकिन आज जो स्थितियां बता रहा हूं, ऐसी स्थितियां यदि मिलान में आए तो वहां पर आपको विशेष ध्यान देना होगा। मान लीजिए आपकी लड़की है, उसकी कुंडली में इस प्रकार का योग नहीं है, लेकिन जिस किसी लड़के के साथ मिलान हो रहा है, कुंडली मिला रहे हैं, उसकी कुंडली में सप्तम में राहु और केतु, जो आज स्थिति बता रहा हूँ, ऐसी स्थिति में है, तो सोच समझ कर ही विवाह करें। मान लीजिए आपका लड़का है, उसकी कुंडली में इस प्रकार का योग नहीं है, लेकिन जिस किसी लड़की के साथ मिलान हो रहा है उसकी कुंडली में इस प्रकार का योग है, तो वहाँ पर भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। उसकी कुंडली में यदि सप्तम भाव में राहु या केतु, जो स्थिति आज बता रहा हूँ, ऐसी स्थिति है, तो हो सके तो विवाह ना करें, तब ही अच्छा। यहाँ पर एक बात और ध्यान में रखनी होगी कि आज जो योग बता रहा हूँ, यह योग गुप्त रोग भी देता है। शारीरिक अंदरूनी कमजोरी समस्या, किडनी के रोग, हर्निया, महिलाओं में गंभीर रोग, यूरिनरी रोग, संतान होते समय समस्या, किसी महिला की कुंडली में ऐसा योग है तो तो इस विषय पर अवश्य ध्यान लगाना होगा। सप्तम भाव में राहु या केतु हो तो व्यक्ति को व्यापार भी सोच समझ कर करना चाहिए, ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा है। बहुत सी बार होता है व्यक्ति अच्छी खासी नौकरी कर रहा है और फिर वह व्यापार में आ जाता है, और यदि सप्तम भाव में राहु या केतु में से कोई ग्रह बैठा हुआ, उसकी दशा भी आने वाली है आने वाले समय में, तो और स्थिति गंभीर हो जाती है, क्योंकि दशाएं ही सभी बातें निर्धारित करती है। अशुभ दशाएं चलेगी तो अशुभ फल ही मिलेंगे, और राहु केतु की दशा आने वाली है तो सारी बातें वे ही निर्धारित करेंगे और वहाँ पर आपको अशुभ फल मिलने शुरू हो जाएंगे। इस बात को आप अच्छी तरह से समझ लें। तो सप्तम भाव में राहु केतु हैं और उनकी दशा भी आने वाली है, तो ऐसी स्थिति सबसे ज़्यादा गंभीर होगी। मिलान करते समय इस बात पर अवश्य ध्यान लगावें। और बहुत सी बार यह योग जो बता रहा हूँ, इससे व्यक्ति हीन भावना से भी ग्रसित हो जाता है। बहुत सी बार ईगो वाली प्रॉब्लम, मान लीजिए किसी लड़के की कुंडली में इस प्रकार का योग है और उसकी पत्नी बहुत ज़्यादा कमाती है, उससे ज़्यादा पैसा कमाती है, तो वहाँ पर भी समस्या। किसी लड़की की कुंडली में इस प्रकार का योग है, वह नौकरी कर रही है लेकिन पति ज़्यादा कमाता है और कहीं ईगो वाली प्रॉब्लम आ गई तो वहाँ पर भी दिक्कत रहती है। प्रतिदिन झगड़े होना स्वाभाविक है और राहु केतु की दशा है तो समझ लीजिए पक्का समस्या आएगी। तो सबसे पहली स्थिति राहु की समझें। सप्तम भाव में राहु यदि कर्क राशि, यहाँ पर चित्र देखें आप, मैंने चार राशियां सप्तम भाव में लिखी है और वहाँ पर राहु को लिखा है। किसी भी कुंडली में सप्तम भाव में राहु बैठा हो और वहाँ पर चार का अंक लिखा हो, आठ का अंक लिखा हो, नौ का अंक लिखा हो या दस का अंक लिखा हो, कर्क, वृश्चिक, धनु और मकर, इन चार राशियों में से कोई राशि हो और सप्तम में राहु हो तो यह स्थिति शुभ नहीं होती है। इस बात को आप अच्छी तरह से समझ लें। राहु चार नंबर कर्क राशि का होता है, आठ नंबर वृश्चिक राशि का होता है, नौ नंबर मकर राशि का हो, धनु राशि का होता है, दस नंबर मकर राशि का होता है। तो सप्तम भाव में चार नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर, दस नंबर, इनमें से कोई एक अंक होगा और राहु लिखा हुआ हो तो समझ लीजिए ऐसी कुंडली को छोड़ देना ही अच्छा। ऐसा मिलान आए तो उसे छोड़ना ही अच्छा रहेगा। ऐसे राहु को मिलान में नहीं लेना है। वैसे तो सप्तम में राहु हो तो मिलान सोच समझ कर ही करना चाहिए। और यदि मान लीजिए कोई लड़की है, किसी लड़के से, जिस किसी लड़के से विवाह कर रही है, उसकी कुंडली में सप्तम में राहु इन राशियों पर है या राहु और किसी भी राशि पर है और वह व्यापार कर रहा है, तब भी सोच समझकर विवाह करना चाहिए। व्यापारी है, सोच समझकर विवाह करें।
जिन लोगों की कुंडली में सप्तम में राहु या केतु है, वे पार्टनरशिप के व्यापार सोच समझ कर ही करें। तो ये बातें भी आप अवश्य समझें। और दूसरी स्थिति केतु की, अब देखें आप एक अलग कुंडली, सप्तम भाव में केतु यदि एक, दो, आठ और दस, एक, दो, आठ, दस, मेष राशि, वृषभ राशि, वृश्चिक राशि और मकर राशि, एक नंबर मेष राशि, दो नंबर वृषभ राशि, आठ नंबर वृश्चिक राशि, दस नंबर मकर राशि, इन चार राशियों में से किसी एक राशि पर केतु सप्तम भाव में हो तो गुप्त रोग, अंदरूनी कमजोरी समस्याएं रहती है और विवाह के बाद दाम्पत्य जीवन मधुर नहीं रह पाता है। संतान, महिलाओं की कुंडली में इस प्रकार का योग है तो संतान होते समय विशेष ध्यान देना पड़ता है। तो केतु इन राशियों पर सप्तम भाव में हो तो समस्या देने वाला सिद्ध होगा। और यह स्थिति कब खराब होगी, ये जो दोनों स्थितियां मैंने बताई आज, राहु और केतु की, ये बुरे फल कब देंगे? जब इनकी दशा भी आने वाली है। आने वाले समय में राहु या केतु की दशा लगने वाली है, ऐसी स्थिति में तो विवाह बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए। इस बात पर अवश्य ध्यान लगावें। हाँ, राहु केतु के अंश कम हैं या 20 डिग्री से बहुत ज़्यादा अंश हैं या 10 डिग्री से कम अंश हैं राहु केतु के, तो वहाँ फिर भी आप विचार कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको ध्यान तो रखना ही होगा, क्योंकि पाप ग्रह हैं, अपना अशुभ फल सप्तम भाव में देंगे ही। विवाह के बारे में मैंने अनेक जानकारियाँ अनेक वीडियो के माध्यम से दी है। यदि आप पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, ताकि आने वाले समय में जो भी जानकारी मैं दूंगा तुरंत आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, आपको वह जानकारी समय पर मिल जाएगी। और यदि सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको वह जानकारी समय पर नहीं मिल पाएगी, आपको उस वीडियो को ढूंढना पड़ेगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। सप्तम भाव में राहु केतु बैठा हुआ है तो मिलान करते समय सोच सम, सोच समझ कर ही विचार करना चाहिए। परिवार चाहे कितना ही अच्छा क्यों ना हो, लेकिन शारीरिक स्थितियां, वैसे आजकल होता यह है कि कोई भी व्यक्ति उसको कोई बीमारी भी है तो बताता नहीं है। बचपन में कोई रोग हुआ हो या यूरिनरी समस्या हो या महिलाओं में गंभीर समस्या हो, गुप्त रोग हो, तो वे बताते नहीं हैं।
बताते हैं तो रिश्ता वैसे ही खराब हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में करें क्या? तो ये ग्रहों की जो स्थितियां हैं इनको आप समझ सकते हैं और इससे आप पता लगा सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोई समस्या हो सकती है। और ये समस्याएं तब होगी जब इन ग्रहों की दशाएं भी आने वाली है या चल रही है, तभी, या पूर्व में निकल चुकी है ऐसी दशा, तो समस्या जरूर रहती है। और ऐसी स्थिति में यदि सप्तम भाव में राहु है, यदि आपके परिवार में ही किसी लड़के या लड़की की कुंडली में सप्तम में राहु या केतु इन राशियों पर ही है, तो उन्हें चाहिए, यदि राहु है तो राहु के जाप करावें, केतु है तो केतु के जाप करावें। और सबसे बेहतर यह रहेगा कि राहु केतु के जाप यदि नहीं कराएं तो आप महामृत्युंजय के नियमित जाप करें। जिसकी कुंडली में ऐसा योग है वह स्वयं ही रोज एक या दो महामृत्युंजय मंत्र की माला करता है। एक माला बहुत है, अर्थात 108 बार बोलना, रुद्राक्ष की माला हो उस पर 108 बार महामृत्युंजय मंत्र का पाठ करें, उस मंत्र को जपें तो आपको शारीरिक रोग होंगे ही नहीं, समस्याएं टल जाएगी। और समस्याएं होगी ज़रूर, लेकिन छोटी-छोटी होगी, ज़्यादा गंभीर नहीं होगी। तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप अगर आप करते हैं तो राहु केतु के जाप कराने की भी आवश्यकता नहीं, क्योंकि उसमें खर्चा भी बहुत आता है। और यदि आप स्वयं ही करेंगे तो आपको लाभ भी इसका अच्छा मिलेगा। और महामृत्युंजय मंत्र विशेष लाभकारी मंत्र है, वैदिक मंत्र है। भगवान शिव का ध्यान करेंगे तो आपके सारे रोग टल जाएंगे। तो यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।